बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Exercise 6.3 का question number 2, if 5 8 are two arithmetic means between A and B, find A and B. Question की स्टेटमेंट ये है कि ए और बी के दरमियान, पहले हम जो क्वेश्चन पिछले लेक्चर में हम करके आए हैं उसमें Arithmetic Means फाइंड करते रहे हैं। इसमें उसने क्या किया हुआ है, Arithmetic Means दे दिए हुए हैं और ए और बी मालूम करने हैं। तो जो उसने क्वेश्चन की स्टेटमेंट दी है उसके accordingly by given condition A 5 8 and B are in AP। ये क्यों कह रहे हैं हम? क्योंकि उसने कहा है कि 5 और 8 ए और बी के दरमियान दो Arithmetic Mean हैं। एक से ज़्यादा Arithmetic Mean की डेफिनेशन हम पिछले लेक्चर में करके आए हैं कि अगर ए 5 8 और बी अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में हो, एपी में हो, तो ये दो इसके दरमियान ए और बी के दरमियान Arithmetic Means कहलाएंगे। तो चूँकि उसने कहा है कि 5 और 8 ए और बी के दरमियान Arithmetic Means हैं, तो लिहाजा 5 ए 5 8 और बी ये एपी में होंगे। अरिथमेटिक प्रोग्रेशन की डेफिनेशन के मुताबिक ये वाली टर्म 5 टर्म जो है वो कैसे आएगी, या यूं कहें कॉमन डिफरेंस सेम होगा चूँकि ये एपी में है, तो second term minus first term करूं तो third term minus second term करूं तो बराबर आना चाहिए। तो क्या होना चाहिए? So second term minus first term should be equal to third term minus second term. क्या किया मैंने? Second term minus first term is equal to third term minus second term. क्या बनेगा? 5 minus A is equal to 3, या फिर 5 minus 3 is equal to A, 2 is equal to A। तो ए की वैल्यू क्या आ जाती है? एक नंबर तो हमने मालूम कर लिया। चूंकि ये अरिथमेटिक प्रोग्रेशन है तो fourth term minus third term किसके बराबर होनी चाहिए? Third term minus second term. Fourth term minus third term should be equal to third term minus second term. क्या बन गया? B minus 8 is equal to 3, b is equal to 8 plus 3 and b is equal to 11. A is equal to 2 and b is equal to 11. यही हमने फाइंड करना था।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है, find four arithmetic means between under root two and twelve over under root two. तो पिछले लेक्चर में डिस्क्रिप्शन में आप ज़रूर देख लीजिएगा, लेक्चर का लिंक दिया हुआ है। हमने एक फार्मूला ड्राइव किया है एम Arithmetic Mean का। A M is equal to किसके बराबर था? A plus M into B minus A over N plus one. ये फार्मूला हमने ड्राइव किया। इस फार्मूले में ए जो है वो फर्स्ट टर्म है और बी जो है वो लास्ट टर्म है और एन जो है वो नंबर ऑफ Arithmetic Means हैं। तो जो हमें अब डाटा दिया हुआ है उसके मुताबिक मुझे बताएं कि ए क्या चीज़ है। ए है अंडर रूट टू और बी क्या चीज़ है? Twelve over under root two. A under root two, B twelve over under root two. और एन क्या चीज़ है? नंबर ऑफ Arithmetic Means, वो कितने हैं? एन जो है वो नंबर ऑफ Arithmetic Means फोर है। ये वैल्यूज अगर इक्वेशन वन में पुट कर दें तो क्या बनता है? A M is equal to A की value under root two M into B क्या है माइनस ए क्या चीज़ है ओवर फोर प्लस वन। ठीक है, तो थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई कर लें। Under root two plus M into twelve minus under root two under root two over under root two divided by five. क्या किया भला वैसे अंडर रूट एलसीएम लिया, क्या बन जाएगा ये under root two plus M into twelve minus two, under root two को अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई कराएंगे टू रह जाएगा, twelve minus two divided by five under root two, क्या बन गया under root two plus ten M over five under root two. ये फाइव इसको कैंसिल करेगा टू टाइम, क्या रह जाएगा under root two plus two M over under root two. ये क्या रह जाएगा under root two plus under root two M. कैसे भला ये टू की पावर वन है, ये टू की पावर वन बाई टू है। ये मैं यहाँ करके दिखा देता हूँ आपको।
Two over under root two किसके बराबर आएगा? टू की power one minus one by two, two की पावर वन बाई टू किसके बराबर आ जाएगा? अंडर रूट टू के। तो मैंने टू और अंडर रूट टू लिख दिया, अंडर रूट टू। यहाँ से बड़े आराम से अंडर रूट टू कॉमन निकल जाएगा, तो वन प्लस एम रह जाएगा। ये किसके बराबर आया है? ए एम के। अब आप इसी में एम की जगह वन पुट करेंगे तो पहला Arithmetic Mean आ जाएगा, एम की जगह टू पुट करेंगे तो सेकंड आ जाएगा, थ्री पुट करेंगे थर्ड, और फोर पुट करेंगे तो फोर्थ। तो वो हम वैल्यूज पुट करते हैं यहाँ पे। एम की जगह वन पुट किया, under root two one plus one क्या बन गया? अंडर रूट टू इंटू टू, यानी टू अंडर रूट टू बन गया ए वन। एम की जगह टू पुट करना है तो वो आता है under root two one plus two, वो किसके बराबर बन गया? Three under root two. A three जी क्या पुट करना है? एम की जगह थ्री पुट करना है, वन प्लस थ्री वो क्या बन गया? फोर अंडर रूट टू। और ए फोर, चार Arithmetic Means हमने फाइंड करने थे। चार, चौथा Arithmetic Mean मालूम करने के लिए क्या करना है? एम की जगह फोर, वो बन गया five under root two. Question समझ आ गया? एमथ Arithmetic Mean का फार्मूला हम ड्राइव कर चुके हैं। इसमें ए बी और एन की वैल्यूज पुट करके सिंप्लीफिकेशन करके ये बना हमारे पास। और अब हम बारी बारी एम की जगह वन टू थ्री फोर पुट करके हमने फोर रिक्वायर्ड Arithmetic Means मालूम कर ली। समझ आ गई? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव है, insert seven A M's between four and eight. Four और एट के दरमियान आपने सेवन Arithmetic Means फाइंड करने। तो सबसे पहले आप एमथ Arithmetic Mean का फॉर्मूला लिख लें। एमथ Arithmetic Mean का फार्मूला है A M is equal to A plus M into B minus A over N plus one. अब इस फार्मूले की जो जो चीज़ें आपको पहले से मालूम हैं वो इसमें पुट करते हैं। क्या क्या मालूम है? फोर और एट के दरमियान मालूम करने हैं। तो हमारे पास ए जो है वो फोर है और बी जो है वो एट है और एन जो है वो सेवन है। सेवन Arithmetic Means, ठीक है। ये चीज़ें इक्वेशन नंबर वन में पुट करें Putting these values in 1, तो ए एम आ जाएगा, ए आ गया 4 plus M 8 minus 4 over 7 plus 1, तो क्या बना ये 4 plus 4 M over 8। A M बना 4 plus M over 2, 8 plus M, ये बनकर 4 8 को डिवाइड कर देगा 2 आ जाएगा, और इसका एलसीएम लेंगे 4 टू ज़ार eight plus M by two, यानी हमारा ए एम जो आ गया M plus eight by two, ये हमारा जो डाटा दिया हुआ है उसके मुताबिक फार्मूला आ गया एम Arithmetic Mean का। एम Arithmetic Mean का फार्मूला ये था, जो क्वेश्चन उसने स्टेटमेंट जो उसने दी हुई है उसमें ए और बी और एम की वैल्यूज पुट करके ये हमारे पास आ गया। अब आपने सेवन Arithmetic Means मालूम करने हैं, एम की जगह 1 डालें तो क्या आ जाएगा आपके पास 1 प्लस एट ओवर टू, क्या आ जाएगा नाइन बाई टू। इसी तरह एम की जगह 2 डालें तो क्या आ जाएगा A two is equal to two plus eight over two, ten by two, five. फिर एम की जगह 3 डालते हैं और वो बनता है 3 plus eight by two, eleven by two, eleven by two. A four, हाँ जी, ए फोर क्या है, एम की जगह 4 plus eight over two, twelve over two, six आ गया। इसी तरह ए फाइव जी बताएं, एम की जगह 5 प्लस एट बाई टू किसके बराबर आ गया thirteen by two. A six, M की जगह 6 plus eight by two, fourteen by two किसके बराबर आ गया। और फाइनली ए सेवन, एम की जगह 7 plus eight by two, fifteen by two. Is it okay? तो आपने जो क्वेश्चन दिया हुआ है उसके मुताबिक ए बी और एन की वैल्यू पुट करें और उसके बाद एम को नंबरिंग शुरू कर दें तो Arithmetic Means आ जाएंगे। तो this is the easiest way of finding Arithmetic Means.
नेक्स्ट जी क्वेश्चन नंबर सिक्स है, find three A M's between three and eleven. हमने इसको फिर उसी तरह ही सॉल्व करना है। ए एम का फार्मूला लिखना है, एम Arithmetic Mean का, A plus M into B minus A over N plus one. जो हमें डाटा दिया हुआ है उसके मुताबिक ए किसके बराबर है, थ्री के, बी इलेवन के, और एन भी थ्री ही है। ए तो हो गया ना ये थ्री और बी हो गया ये इलेवन, और एन ये हो गया नंबर ऑफ Arithmetic Means। इन वैल्यूज़ को इक्वेशन नंबर वन में पुट करते हैं। A M is equal to three plus M B minus A eleven minus three over three plus one किसके बराबर आ जाएगा, three plus eight M over three, या फिर ए एम आ जाएगा, नहीं नीचे डिनोमिनेटर फोर नहीं आएगा तो वो क्या बन जाएगा, थ्री प्लस टू एम। ये हमारा जो उसने डाटा दिया है उसके मुताबिक ए एम का फार्मूला बन गया। ए एम का फार्मूला ये था, A M is equal to A plus M into B minus A over N plus one. A three है, बी इलेवन है, एन थ्री है, वो उसमें पुट किया आपके सामने, तो ये बन गया। अब आप एम की जगह वन पुट करते हैं, three plus two into one, three plus two is equal to five, first Arithmetic Mean five आ गया। इसी तरह एम की जगह टू पुट करते हैं, three plus two into two, three plus four, और सेकंड Arithmetic Mean सेवन आ गया। और थर्ड Arithmetic Mean के लिए एम की जगह आपने थ्री पुट करना है, वो आ जाएगा थ्री प्लस सिक्स तो नाइन। तो रिक्वायर्ड Arithmetic Means के आगे फाइव सेवन नाइन। चलें आज का लेक्चर हम यहीं वाइंड अप करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में सॉल्व करेंगे।